और इसमें खास कि आपके तीन अंक प्रमाण पत्र लगते हैं, तीसरी क्लास का, चौथी क्लास का और पाँचवीं क्लास का। यानी कि आप तीसरी, चौथी और पाँचवीं तीनों कक्षाएँ एक ही स्कूल में से पढ़े हुए होने चाहिए। ये नहीं कि आप तीसरी कहीं और पढ़े हैं, चौथी कहीं और पढ़े हैं, पाँचवीं कहीं और पढ़े हैं। जय हिंद। इस वीडियो में हम जानेंगे कि नवोदय में पास हो जाने के बाद आपको कौन से कौन से डॉक्यूमेंट जमा करवाने पड़ते हैं। यदि आप नवोदय में नवोदय की एग्ज़ाम देना चाहते हैं या अपने बच्चे को दिलवाना चाहते हैं तो आप ये इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप बिल्कुल सही कर रहे हैं। आप इस वीडियो को अंत तक देखिए ताकि हम आपको बता दें कि कौन से कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट हैं जो आपको बनवा लेने चाहिए जितना हो सके जल्दी। और नवोदय में का सिलेक्शन होने के बाद आपके पास उतना समय नहीं रहता है कि आप इन डॉक्यूमेंट्स को बनवा पाएंगे। तो हम ये भी बताएंगे कि कौन से डॉक्यूमेंट आपको पहले बनवा लेने चाहिए और किस डॉक्यूमेंट को नहीं बनवाना चाहिए, जो आ, जो आप पास होने के बाद भी बनवा सकते हैं। दोस्तों, पहला है निवास प्रमाण पत्र। यह तो मतलब नॉर्मली आपके पास रहना चाहिए, ये नवोदय में लगता है तो आपको रेसिडेंट सर्टिफिकेट जो बोला जाता है, निवास प्रमाण पत्र, यह आपको बनवा लेना है। इसको आप ऑनलाइन भी बनवा सकते हैं और जो तहसील होती है जहाँ पर ये कागजात बनाए जाते हैं, जहाँ आधार कार्ड जनरली बनता है, उस जगह पर जाकर आप ये का ये भी बनवा सकते हैं। उसके बाद है जाति प्रमाण पत्र। आप जैसे जनरल कैटेगरी से एग्ज़ाम का फॉर्म भर रहे हैं तो आपको जाति प्रमाण पत्र की तो कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप ओबीसी, एसटी, एससी किसी और कैटेगरी से भर रहे हैं तो आपको जाति प्रमाण पत्र लगेगा। तो आप जाति प्रमाण पत्र भी बनवा लीजिए, यह भी ऑनलाइन बन जाता है, आप ऑनलाइन जाति प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। और आप जो तहसील जहाँ पर ये कागजात बनते हैं आपके ज़िले में, वहाँ भी जाकर आप बनवा सकते हैं। तीसरी चीज़ है इनकम सर्टिफिकेट। इनकम सर्टिफिकेट किसे देना होता है? बीपीएल। हम आपने यदि हमारा वीडियो नहीं देखा हो कि नवोदय में भी फीस लगती है तो उसे देख लीजिए। उसे देखने के बाद आपको पता चलेगा कि नौवीं के बाद कुछ बच्चों को फीस देनी पड़ती है। तो आप यदि उस क्राइटेरिया में आते हैं कि आपको फीस देनी पड़ती है और फिर भी आप फीस नहीं देना चाहते हैं या फिर आप गरीब हैं, बीपीएल हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन आते हैं, तो आपको बिलो पॉवर्टी लाइन का जो सर्टिफिकेट होता है वो बनवा लेना चाहिए। और यह भी आप नवोदय में जब आ, आ, आपका आ, आप एडमिशन करवा रहे हैं तब आप ये सर्टिफिकेट भी दे दीजिए ताकि आपको बारहवीं तक कोई भी फीस ना भरनी पड़े। तीसरी चौथी चीज़ है कि आपको अंक प्रमाण पत्र बनवाना है, मतलब कि आपके बच्चे का मतलब पाँचवीं में कितना अंक, कितने मार्क्स मिले हैं ये भी बनवाना है, क्योंकि नवोदय आपको छठवीं से एडमिशन दे रहा है, इसका मतलब आप पाँचवीं तक पढ़े हुए हैं। तो आप पाँचवीं तक पढ़े हुए हैं और इसमें खास कि आपके तीन अंक प्रमाण पत्र लगते हैं।
तीसरी क्लास का, चौथी क्लास का और पाँचवीं क्लास का, यानी कि आप तीसरी, चौथी और पाँचवीं तीनों कक्षाएं एक ही स्कूल में से पढ़े हुए होने चाहिए। ये नहीं कि आप तीसरी कहीं और पढ़े हैं, चौथी कहीं और पढ़े हैं, पाँचवीं कहीं और पढ़े हैं। आपको तीसरी, चौथी और पाँचवीं में एक ही स्कूल में पढ़ा हुआ होना चाहिए और उसी स्कूल का प्रमाण पत्र, मार्कशीट वाला प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए कि मुझे तीसरी में इतने आए थे, चौथी में इतने आए थे और पाँचवीं में इतने आए थे। तो इस तरीके से जब आप ये मार्कशीट बनवा लेते हैं तो आप नवोदय में जब एडमिशन होगा तब आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो यह तो आपको बनवा लेना है जब बच्चे की पाँचवीं ख़त्म होती है। एक होता है लिविंग सर्टिफिकेट। तो लिविंग सर्टिफिकेट वो आपको पहले से नहीं बनवाना है। आपका जब एडमिशन कंफर्म हो जाता है, आप नवोदय में जाते हैं और आपको मतलब यह कह दिया जाता है कि हाँ आप लिविंग सर्टिफिकेट लेकर आइए, उसके बाद ही लिविंग सर्टिफिकेट बनवाना है, क्योंकि लिविंग सर्टिफिकेट तो बहुत जल्दी बन जाता है। आपको प्रधानाचार्य से एक अर्जी देनी होती है और लिविंग सर्टिफिकेट वो दे देते हैं। तो इसको आपको पहले नहीं बनवाना है, उससे क्या होगा, आपका बच्चे का एडमिशन कैंसिल हो जाएगा जिस स्कूल में आप हैं, और हो सकता है यदि नवोदय में आपका नहीं हुआ तो प्रॉब्लम हो सकती है। पांचवी चीज़ है कि आपको रूरल एरिया का सर्टिफिकेट बनवाना है, क्योंकि नवोदय पचहत्तर परसेंट परसेंट रूरल एरिया के बच्चों को आरक्षण देता है। मतलब कि जो 80 सीटें होती हैं उसमें से 60 सीटें तो रूरल एरिया वालों बच्चों से भरी जाती हैं। तो यदि आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो आपके पास रूरल एरिया का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। ये नहीं कि आप ऐसे ही कह देंगे कि मैं हाँ ग्रामीण क्षेत्र से आता हूँ, आपके पास सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, आपको जमा करना है। यदि क्योंकि यदि आपका सिलेक्शन रूरल एरिया की वजह से हुआ है तो आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है और आपको जनरल कैटेगरी में डाला जाता है, अर्बन एरिया में डाला जाता है, तो हो सकता है वहाँ पर आपका सिलेक्शन ना हो पाए। तो आपको रूरल एरिया में के यदि आप हैं तो आपको रूरल एरिया का सर्टिफिकेट बनवा लेना है। उसके बाद है विकलांगता प्रमाण पत्र का सर्टिफिकेट। यदि आप दिव्यांग हैं, आपका बच्चा दिव्यांग है और दिव्यांग होने की वजह से उसका सिलेक्शन हुआ है, क्योंकि नवोदय लगभग तीन परसेंट दिव्यांग को आरक्षण देता है, ठीक है। तो दिव्यांग को आपका सिलेक्शन दिव्यांग कैटेगरी में हुआ है तो आपके पास दिव्यांग का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, ठीक है। आंखों से देखा हुआ कहीं कुछ नहीं चलता है, डॉक्टर की भाषा चलती है, तो आपको दिव्यांग का सर्टिफिकेट बनवा लेना है। इसमें जो सीएमओ जो होता है उसकी सिग्नेचर चाहिए होती है, मतलब मेडिकल चीफ मेडिकल ऑफिसर जो होता है उसकी सिग्नेचर लगती है। तो आप ये नहीं कि कोई छोटे मोटे डॉक्टर से दिव्यांग का सर्टिफिकेट बनवा लिए, आपको दिव्यांग का जो सीएमओ होता है उससे सर्टिफिकेट बनवा कर ही यह सर्टिफिकेट जमा करवाना है। तो दोस्तों मुझे लगता है कि मैंने आ, आपको चार पांच जो डॉक्यूमेंट्स बताए हैं वो जो ज़रूरी हैं उन्हें आपने लिस्ट आउट कर लिया होगा, लिख लिया होगा। यदि आपने नहीं लिखा है तो एक बार और बोलता हूँ, आप ज़रूर उसे लिख लीजिए। पहला है कि आपको निवास प्रमाण पत्र बनवाना है, दूसरा है कि आपको जाति प्रमाण पत्र बनवाना है, तीसरा है कि आपको इनकम सर्टिफिकेट, आय प्रमाण पत्र बनवाना है, चौथा है कि आपको अंक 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 प्रमाण पत्र यानी कि जो मार्कशीट होती है वो बनवानी है, तीसरी, चौथी और पांचवी की। भूलिएगा मत, तीसरी, चौथी और पांचवी की। उसके बाद है आपको लिविंग सर्टिफिकेट बनवाना है, जो सिलेक्शन के बाद बनवाना है, तो ये एक लिविंग सर्टिफिकेट बनवा लेना है। और उसके बाद जो रूरल एरिया का जो मार्कशीट, रूरल एरिया का सर्टिफिकेट होता है कि आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं, वो भी बनवाना है। और छठवीं के जो विकलांगता है, जो दिव्यांग है, उसे दिव्यांग का सर्टिफिकेट बनवाना है। ये सारी चीज़ें ज़रूरी है और सब में आपको क्राइटेरिया भी देख लेना है कि जितना मिनिमम है उतना होना चाहिए। जैसे कि दिव्यांग है तो 40 परसेंट दिव्यांग होना चाहिए, मार्कशीट है तो सब में वो पास होना चाहिए, नहीं कि किसी में वो फेल है, क्योंकि फेल बच्चे को छठवीं में एडमिशन नवोदय नहीं देगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपको इतने सर्टिफिकेट आपको बनवाने होते हैं। मुझे लगता है कि मैंने इस वीडियो में आपको पूरी इस जानकारी को देने की अच्छे से कोशिश की है। यदि मुझसे कहीं गलती हुई है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और आपको किसी और डॉक्यूमेंट के बारे में पता है कि यह भी लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बनाइए, बताइए, हम उसे डिस्क्रिप्शन में ऐड कर देंगे, ताकि जो ये वीडियो देख रहे हैं वो यदि डिस्क्रिप्शन बॉक्स देखते हैं, ठीक है, तो वहाँ से उन्हें पूरी जानकारी अच्छे से मिल जाएगी। हमारी वेबसाइट है हेमनंदन डॉट कॉम, वहाँ भी हम नवोदय के बारे में जो भी अपडेट्स आती हैं वहाँ डालते हैं। तो आप हेमनंदन डॉट कॉम पर जाकर नवोदय के बारे में जो भी लेटेस्ट जानकारी आती है उसे आप देख सकते हैं। हमारे पुराने वीडियो भी बहुत सारे हैं जो नवोदय के ऊपर बेस्ड हैं, तो आप वो भी देख सकते हैं। और ख़ास कि फ्यूचर में आप नवोदय की तैयारी करना चाहते हैं या फिर नवोदय से रिलेटेड कोई नोटिफिकेशन आती है और चाहते हैं कि मुझे किसी एक जगह से सारी नोटिफिकेशन मिल जाए, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो कीजिए, फेसबुक पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, और यदि यूट्यूब पर देख रहे हैं तो अच्छी बात है, यहाँ भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं।